नमस्कार, स्वागत हैं आपका इंडिये नियूस 28 में, आएए बात करते हैं उत्तर प्रदीश की कुछ खास ख़बरों की कानपूर पुलिस कमिशनर से न्याय की गोहार लगाए ख़बर उत्तर प्रदेश के कानपूर कल्यानपूर की पीरिता ने पुलिस कमिशनर से लगाए न्याय की गोहार बोली साहव आरोपी मुकद्मा वापस लेने का बना रहे है पुलिस कमिशनर से विवेचना अन्य विवेचक अथवा अन्य थाने से कराये जाने की मान पीरिता ने कहा कि विवेचक से विपक्षी सांट गांट करके दबाव बना रहे हैं हम गरीब परिवार बहुत ही भैवीत है मदग की गुहार लगाई है कैमरा में बबिता वर्मा के साथ उत्तर प्रदेश स्टेट सीनियर रिपोर्टर हामिद हुसेन की रिपोर्ट किहुंसे ऑब वहें और नयकलते हैं गंदी-गंदी कालियां वकते हैं और हम लोगों को परिश्रक करते हैं देयर कुशकर लगे जब हमने उनसे 13 तारहिके राच में बोला क्या आप ग्ली क्यों देते हो कंदी नजर से क्यों देथ थे हो तो उन्होंने घर में जुचके मारना पीचना चालू कर दिया और नैतिक ने हाथ पकड़ा अभैने हमारे कपड़े फाड़े उसके बाद हमारा भाई जो दुखलांग है उसने चिलाया, चीखा तो अन्म लोगों ने उसका मुद अवा दिया उसके बाद उससे कह रहे हैं कि अगर तुम जादा बोलोगे तो हम तुम्हें जान से मरवा देंगे और हमारा कुछ नहीं कर पाओगे, हमारे बड़े बड़े नेताओं से पहुच है आज आप लोगों ने कमिश्मर के आँ प्रातना पत्र दिया है तो क्या कहा उन्होंने आपके पूरे प्रकलन की विवेचना कौन कर रहा है और एक और सर है जो उनका नाम अभी उनको नहीं जाद है वो कह रहे हैं आप अपना केस वापस ले लो वरना हम आपके उपर मकदमा जूटा डाल देंगे और आपको उल्टा फसा देंगे आपके साथ घटना कहां पर हुई थी? यूनियन बस्ती में सीटेस वी उपर दियो हुए तो वहां पर कोई सीटीवी कैमरे भी लगे हुए थे? जी हमने बोला उनसे कैमरे फुलवाई है तो मैडम ने कैमरे नहीं फुलवाए और जोगी सरकार से हमारी जो अधकारी जो है जो हमारी मैडम सिल्की साओ उन्हें चेंज कराया जाए